प्रस्ताव लाए था नों किस लाया था इसका आपने भी जवाब दिया लेकिन विपक्ष संतोष जनरे आपके जवाब से संतोष नहीं गई गा और वकाउट कर दिया आपका क्या कहना है देगे विपक्ष वकाउट करके लूज में बना रहने चाहते जनता से जुड़े मसलो पर पस्ताव लाते परदेश के विकास के शेत्र में पस्ताव लाते किसी विधानसावा शेत्र के विकास में पस्ताव राते कामरोग को पस्ताव जो नियम 67 का सबसे बड़ा थियार है वो विधायक निदी को लेकर आए और मुझे बड़ा दुख के साथ कहना पड़ रहा ह कि जुड़ी हुई है और जो कामरों को पृस्टाव होता है वो प्रदेश के विकास प्रदेश में कही मान हाने हुई हो परदेश में कभी कोई ऐसी बाड आगी हो आपधा आगी हो कोई बड़ी घठना होगी है उस दृष्ट्री को लाए जाता है बधायक दिलीदी की समझ में पस्तावला है अब आर्थिक बधाली से जो पुरदेश गुजर रहा है और हम विवस्ता को सचारू करने की कोशिश कर रहे हैं हम नहीं कहा है कि हम सत्ता सत्ता सुक के लिए नहीं आये हम विवस्ता परिवत्तन करने के लिए आई है जिसकी जलक आपको आज देखने को भी मिली मैं बार-बार कह रहा हूँ परिदेश की आर्थिक हालत ठीक नहीं है लेकिन विकास में कोई कमी नहीं आने देंगे विकास को नई दिशा देंगे हम अपने आये के स्रोत कैसे बढ़ाए उसको नई दिशा देंगे और दिनरात मेहनत करके हमाचल परदेश की जनता में हम अपने सरकार के जो वचन बत्ता है, कटी बत्ता है उसके लिए हम कार्या कर रहे है मुझे उनका वाक आउट करना उच्छिन लगा ये चोटा से ये बिधायक निदी अठासटी हमेलों से जुड़ी थी जिसको एक बंद कमरे में किया जा सकता था लेकिन रानिती कलाब के लिए कर रहे है रानिती कलाब किस चीछ का आप जनता की जुड़ी समस्यों से लाते तो मैं कहता कि आपका काम हम ये काम करते हैं और इस देश्टी से आज बड़ा जो बीजेपी ने वाकट किया उन्हें अपनी रानिती पर द्वारा भी विचार कलना है किस तरह का बिलोग क्या प्राफदानों कर लोग ये भी कर रहे हैं कि इसकी लागती बेश्वे जनता भी बेएगी किस तरह का कौन सर्थ बाराजार में एकाबाट के करिए उसके जो जायम बनते हैं उस पर बारटर सेस लगता है और यह प्रशन ही नहीं है बारटर सेस तो उनस पर लगता है सर्थ मेत्रा परतीपक्षे कह रहे कि संतुष महिए सरकार के जब आपसे जो लाइबिल्टी पहले से जो कॉंग्रेस सरकार की थी वो तो आगे लेकर गए है और आप तो कर्ज चुका कर नहीं गए थे ऐसा जो है पूर मुख्य मंतरी जी जो कह रहे है वो गलत है हमें यह थोड़ी सोचना है कि पिछली ने कर्ज दिया रह मागे और भी चले हमें यह सोचना है कि उसको विवस्ता को कैसे सुचारू करता है हमें यह भी सोचना है कि महज कर्ज ही हमारा दैतव नहीं है हमारा आयके स्रोथ भाना भी दैतव है इस द्रिष्टी से हमने सोचना है अगर वो सोचते हैं कि मैंने हम मुथ्या मंत्री बन जाए है उसके बाद मेरे पाद जो धन है मैं कर्ज लेकर कुछ लेकर आपने विवस्ता सरकार चलाऊं तो यह ठीक नहीं होता हमें हमाचल के बविश्या के जो युवा पीडिया उसके लिए सोचना है किसान के लिए सोचना है महलाओं के लिए सोचना है मस्दूर के लिए सोचना है कर्मचारियों के लिए सोचना है अधिकारियों के लिए सोचना है हमने फिर भी विवस्ता की एक हजार क्रोड हमने सरकारी करमचारी और अदिकारी को ओल्ड पेंशन स्कीम के तैट ला रहे हैं हम विवस्ता कर रहे हैं सुधार कर रहे हैं अब ये कहना कि मैं अमेलों को हमाचल सदन हमाचल मवन दिल्ली में बारर सो रुपया लगते हैं और सबसीडी का खाना भी बंद कर दिया गया है मैं भी खुद उनके अधिकारों का प्रोप कर रहा है और करमचारी को सिरफ पांसो रुपया लगता है इस दिस्टिकों से हमें ने सोचना है हमें सोचना ये है कि हमें एक समानता सब जगा लानी है ताकि आम आदमी और कोई खास आदमी में अंतर ना रहे आम आदमी की तरह हम लोग जी है दन्यवाद